नमस्कार, मैं नीरज, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप जानने वाले हैं क्लास सिक्स का हमारे अतीत चैप्टर का नाम है, इतिहास का चैप्टर किताब का नाम है हमारे अतीत। इससे पहले पांच चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। इससे पहले वाले आपने चैप्टर नहीं देखा है तो वीडियो सेक्शन में या प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं क्लास सिक्स चैप्टर का नाम है नए प्रश्न नए विचार। नए प्रश्न और नए विचार चैप्टर का नाम है। क्लास अध्याय छः है ये। अनघा निकली शेर पर, शेर पर। अनघा एक लड़की का नाम है। अनघा आज पहली बार अपने विद्यालय की ओर से शेर पर जा रही थी, सैर पर जा रही थी। यहाँ पे शेर नहीं है, सैर है। इसके लिए उसने देर रात पुणे महाराष्ट्र से वाराणसी उत्तर प्रदेश की ट्रेन पकड़ी। स्टेशन पर अनघा को छोड़ने आई उसकी मां ने अध्यापिका से कहा, बच्चों को बुद्ध के बारे में बताने के साथ साथ उन्हें सारनाथ दिखाने के लिए भी ले जाइएगा। बुद्ध की कहानी। बौद्ध धर्म के संस्थापक सिद्धार्थ थे, जिन्हें गौतम के नाम से भी जाना जाता है। उनका जन्म लगभग पच्चीस सौ वर्ष पूर्व हुआ था। यह वह समय था जब लोगों के जीवन में तेजी से परिवर्तन हो रहे थे, जैसा कि तुमने अध्याय पाँच में पढ़ो। महाजनपदों के विषय, महाजनपदों के कुछ राजा उस समय के उस समय के बहुत शक्तिशाली हो गए थे। हजारों सालों के बाद भी फिर उन फिर से नगर उभर रहे थे। गांवों के जीवन में भी बदलाव आ रहा था। अध्याय नौ में देखो, और बहुत से विचारकों इन परिवर्तनों को समझने का प्रयास कर रहे थे। वे जीवन के सच्चे अर्थ को भी जानना चाह रहे थे। बुद्ध क्षत्रिय थे तथा शाक्य नामक एक छोटे गण से संबंधित थे। युवावस्था में ही ज्ञान की खोज में उन्होंने घर के सुखों को छोड़ दिया। अनेक वर्षों तक वे भ्रमण करते रहे तथा अन्य विचारकों से मिलकर चर्चा करते रहे। अत्यंत ज्ञान प्राप्ति के लिए उन्होंने स्वयं ही रास्ता ढूंढने का निश्चय किया। इसके लिए उन्होंने बोध गया बिहार में एक पीपल के नीचे कई दिनों तक तपस्या की। अंततः उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुआ। उसके बाद से वे बुद्ध के रूप में जाने गए। यहाँ से वे वाराणसी के निकट स्थित सारनाथ गए, जहाँ उन्होंने पहली बार उपदेश दिया। कुशीनारा में मृत्यु से पहले वह शेष जीवन उन्होंने पैदल ही एक स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा करने और लोगों को शिक्षा देने में व्यतीत किया। बुद्ध ने शिक्षा दी कि यह जीवन कष्टों और दुखों से भरा हुआ है और ऐसा हमारी इच्छा और लालसाओं जो हमारे हमेशा पूरी नहीं हो सकती के कारण होता है। कभी कभी हम जो चाहते हैं वह प्राप्त कर लेने के बाद भी संतुष्ट नहीं होते हैं एवं अधिक अथवा अन्य वस्तुओं को पाने की इच्छा करने लगते हैं। बुद्ध ने इस लिप्स।
लिप्सा को तज्जा या तृष्णा कहा है। बुद्ध ने शिक्षा दी कि आत्मसंयम पर अपनाकर हम ऐसे लालसा से मुक्त पा सकते हैं। उन्होंने लोगों को दयालु होने तथा मनुष्य के साथ साथ जानवरों के जीवन का भी आदर करने की शिक्षा दी। वे मानते थे कि हमारे कर्मों कर्मों के परिणाम चाहे वो अच्छे हो या बुरे, हमारे वर्तमान जीवन के साथ साथ बाद के जीवन को भी प्रभावित करते हैं। बुद्ध ने अपनी शिक्षा सामान्य लोगों की प्राकृतिक भाषा में दी, उससे सामान्य लोगों की भी इसके संदेश का समझ सके। वेदों की रचना के लिए किस भाषा का प्रयोग हुआ था आपको बताना है। सारनाथ स्तूप, यहाँ पे सारनाथ का स्तूप दिया गया है। इस इस इमारत को स्तूप के नाम से जाना जाता है। यहीं पर बुद्ध ने अपना सर्वप्रथम उपदेश दिया था। इसी घटना की स्मृति में यहाँ स्तूप के निर्माण किया गया। अध्याय ग्यारह में तुम इन स्तूपों के बारे में और अधिक पढ़ोगे। यहाँ पे देखेंगे यह स्तूप है सारनाथ में। बुद्ध ने ये कहा कि लोगों, लोग किसी शिक्षा को केवल इसलिए नहीं स्वीकार कर, करे कि यह उनका उपदेश है, बल्कि वे उसे अपने विवेक से मापे। आओ देखो उन्होंने ऐसा किस प्रकार किया। किस मात किस गौतमी की कहानी, किस, किसा गौतमी की कहानी। यह बुद्ध के विषय में एक प्रसिद्ध कहानी है। एक समय की बात है, किसा गौतमी नामक एक स्त्री का पुत्र मर गया। इस बात से यह इतनी दुखी हुई कि वह अपने बच्चे को गोद में लिए नगर के सड़कों पर घूम घूम कर लोगों से प्रार्थना करने लगे कि कोई उनके पुत्र का जीवन कर, जीवित कर दे। एक भला व्यक्ति उसे बुद्ध के पास ले गया। बुद्ध ने कहा, मुझे एक मुट्ठी सरसों के बीज लाकर दो, मैं तुम्हारे पुत्र को जीवित कर दूँगा। किस माँ तो बहुत प्रसन्न हुई, पर जैसे ही वह बीज लाने के लिए जाने लगी तभी बुद्ध ने उसे रोका और कहा, ये बीज एक ऐसे घर से मांग कर लाओ जहाँ किसी की मृत्यु न हुई हो। किस माँ तो एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे गई, लेकिन वह जहाँ भी गए उसने पाया कि हर घर में किसी न किसी के पिता, माता, बहन, भाई, पति, पत्नी, बच्चे, चाचा, चाची, दादा या दादी मृत्यु हुई थी। बुद्ध दुखी दुखी माँ को को क्या शिक्षा देने का प्रयास कर रहे थे, आपको बताना है। उपनिषद, जिस समय बुद्ध उपदेश दे रहे थे उसी समय या उससे भी थोड़ा पहले दूसरे अन्य चिंतक चिंतक भी कठिन प्रश्नों का उत्तर ढूँढने का प्रयास कर रहे थे। उनमें से कुछ मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में जानना चाहते थे, जबकि अन्य यज्ञों का उपयोग के बारे में जानने के उत्सुक थे। इनमें से अधिकांश चिंतकों का यह मानना था कि इस विषय में कुछ तो ऐसा है जो जो कि अस्थायी है और जो मृत्यु के बाद भी बचा रहता है। उन्होंने इसका वर्णन आत्मा तथा ब्रह्मा अथवा सार्वभौम आत्मा के रूप में किया है। वे मानते थे कि अंत आत्मा तथा ब्रह्मा एक ही है।
ऐसे कई विचारकों का संकलन उपनिषदों में हुआ है। उपनिषदों उत्तर वैदिक ग्रंथों का हिस्सा थे। उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है गुरु के समीप बैठना। इस ग्रंथों में अध्यापकों और विद्यार्थियों के बीच बातचीत का संकलन किया गया है। प्रायः यह विचार सामान्य वार्तालाप के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं। यहाँ पे देखें भारतीय दर्शन की छह पद्धति, षड षड दर्शन। सदियों से भारत द्वारा सत्य के बौद्धिक खोज के प्रतिष्ठ प्रतिनिधित्व दर्शन की छह शाखाओं ने किया। यह वैश्विक न्याय, संख्या, योग और पूर्व मीमांसा और वेदांत या उत्तर मीमांसा के नाम से जाने जाते हैं। दर्शन की इन छह पद्धतियों की स्थापना क्रमशः ऋषि कणाद, गौतम, कपिल, पतंजलि, जैमिनी और व्यास द्वारा की की गई मानी जाती है, जो आज भी देश में बौद्धिक चर्चा को दिशा देते हैं। जर्मन मूल के ब्रिटिश भारतविद फ्रेडरिक मैक्समूलर के अनुसार दर्शन की इन छह शाखाओं के विकास कई पीढ़ियों के दौरान व्यक्तिगत विचारकों के योग से हुआ है। यद्यपि ये एक दूसरे से भिन्न दिखते हैं, तथापि सत्य की इनकी समझ में आधारभूत तालमेल दिखाई दिखाई दिखता है सॉरी दिखता है। ऐसे कई विचारकों का संकल्प उपनिषद में हुआ है। उपनिषद उत्तर वैदिक ग्रंथों का हिस्सा थे। उपनिषदों का शाब्दिक अर्थ गुरु के समीप बैठना। इस उपनिषदों में अध्यापक और विद्यार्थियों के बीच बातचीत का संकलन किया गया है। यह प्राय विचार सामान्य वार्तालाप के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं। यहाँ पे बुद्धिमान भिखारी देखेंगे। यह वार्तालाप छांदोग्य उपनिषद नामक प्रसिद्ध उपनिषद की एक कहानी पर आधारित है। शोषण शौनक शौनक व अभिप्रतारिन नामक दो ऋषि सार्वभौमिक आत्मा आत्मा की उपासना करते थे। एक बार जो ही वे भोजन करने के लिए बैठे, एक भिखारी आया और भोजन मांगने लगा। शौनक ने कहा, हम तुम्हें कुछ नहीं दे सकते। भिखारी ने पूछा, विद्वजन आप किसकी उपासना करते हैं? अभिप्राय अभिप्रातरिन ने उत्तर दिया, सार्वभौम आत्मा की। ओह, इसका मतलब आप यह जानते हैं कि यह सार्वभौम आत्मा संपूर्ण विश्व में विद्यमान है? ऋषियों ने कहा, हाँ हाँ, हम यह जानते हैं। भिखारी ने फिर पूछा, अगर यह सार्वभौमिक आत्मा संपूर्ण विश्व में विद्यमान है तो यह मेरे अंदर भी विद्यमान है। मैं कौन हूँ? मैं इस विश्व का एक भाग ही तो हूँ। तुम सत्य बोलते हो युवा ब्राह्मण। इसलिए हे ऋषियों, मुझे भोजन न देकर आप उस सार्वभौम आत्मा को भोजन देने से मना कर रहे हैं। भिखारी इस बात की सच्चाई जानकर ऋषियों ने उसे भोजन दे दिया और भिखारी ने भोजन पाने के लिए ऋषियों को किस तरह माना है, इस तरह से देख सकते हैं।
इन चर्चाओं के चर्चाओं में भाग लेने वाले अधिकांशतः पुरुष ब्राह्मण तथा राजा होते थे। कभी कभी गर्मी जैसी स्त्री विचारकों का भी उल्लेख मिलता है। विद्वता के लिए प्रसिद्ध गार्गी राज दरबारों में होने वाले वाद विवाद में भाग लिया करती थी। निर्धन व्यक्ति इस तरह के वाद विवाद में बहुत कम ही हिस्सा लेते थे। इस तरह के एक प्रसिद्ध उपवाद उपवाद सत्यकाम जाबाल का है। सत्यकाम जाबाल का जन्म उसकी दासी माँ के नाम पर पड़ा। सत्यकाम के मन में सत्य जानने की तीव्र जिज्ञासा उत्पन्न हुई। गौतम नामक एक ब्राह्मण ने उन्हें अपने विद्यार्थी के रूप में स्वीकार किया तथा वह अपने समय के पर सर्वाधिक प्रसिद्ध प्रसिद्ध विचारक शंकराचार्य के द्वारा किया गया, जिनके बारे में तुम कक्षा सात में पढ़ोगे। व्याकरणविद व्याकरणविद पाणिनि। इस युग में कुछ अन्य विद्वान भी खोज खोज कर रहे थे। उन्हें प्रसिद्ध विद्वानों में एक पाणिनि ने संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना की। उन्होंने स्वरों और व्यंजनों को एक विशेष क्रम में रखकर उनके आधार पर सूत्रों की रचना की। ये सूत्र बीजगणित के सूत्रों से काफी मिलती जुलती है। इसका प्रयोग कर उन्होंने संस्कृत भाषा का प्रयोग के नियम लघु सूत्रों लगभग से तीन हजार के रूप में लिखे। तीन, लगभग तीन हजार के रूप में लिखे। जैन धर्म। इस युग में अर्थात लगभग पच्चीस सौ वर्ष पूर्व जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर, अंतिम तीर्थकर वर्धमान महावीर ने ने भी अपने विचार का प्रसार किया। वह वज्र संघ के लिच्छवी कुछ एक क्षत्रिय राजकुमार थे। इस संघ के विषय में तुमने अध्याय पाँच में पढ़ा है। तीस वर्ष की आयु में उन्होंने घर छोड़ दिया और जंगल में रहने लगे। बारह वर्ष तक उन्होंने कठिन व एकाकी जीवन व्यतीत किया। इसके बाद उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुआ। उनकी शिक्षा सरल थी। सत्य जानने की इच्छा रखने वाले प्रत्येक स्त्री और पुरुष अपना घर छोड़ देना चाहिए। उन्हें अहिंसा के नियमों का कड़ाई से पालन करना चाहिए, अर्थात किसी भी जीव को न तो कष्ट देना चाहिए और न ही उसकी हत्या करनी चाहिए। महावीर का कहना था, सभी जीव जीना चाहते हैं, सभी के लिए जीवन प्रिय है। महावीर ने अपनी शिक्षा प्राकृतिक में दी। यही कारण है कि साधारण जन भी उनके साथ और उनके अनुयायियों की शिक्षा को समझ सके। देश के अलग अलग हिस्सों में प्राकृतिक के अलग अलग रूप प्रचलित थे। प्रचलन क्षेत्र के आधार पर ही उसके अलग अलग नाम थे। जैसे मगध में बोली जाने वाली प्राकृतिक मगधी कहलाती थी। जैन नाम से जाने जा गए महावीर के अनुयायियों का भोजन के लिए शिक्षा मांग मांग कर सादा जीवन बिता, बिताना होता था। उन्हें पूरी तरह से ईमानदारी होना पड़ता था तथा चोरी न करने की उन्हें सख्त हिदायत थी। उन्हें ब्रह्मचार्य का पालन करना होता था। पुरुषों को वस्त्रों सहित सब कुछ त्याग देना पड़ता था। अधिकांश व्यक्तियों के लिए ऐसे कड़े नियमों का पालन करना बहुत कठिन था। फिर भी हजारों व्यक्तियों ने इसका, इस नई जीवन शैली को जानने और सीखने के लिए अपने घरों को छोड़ दिया। कई अपने घरों पर ही रहे और भिक्षु या भिक्षुणी बने लोगों को भोजन प्रदान कर उसकी सहायता करते रहे। मुख्यतः परिवार व्यापारियों ने जैन धर्म का समर्थन किया। किसानों के लिए इन नियमों का पालन अत्यंत कठिन था, क्योंकि फसल की रक्षा के लिए उन्हें कीड़े मकोड़े का मारना पड़ता था। बाद की सदियों में जैन धर्म उत्तर भारत के कई हिस्सों के साथ साथ गुजरात, तमिलनाडु और कर्नाटक में भी फैल गया। महावीर तथा उसके अनुयायियों की शिक्षा कई शताब्दियों तथा मौखिक रूप से ही रही। वर्तमान रूप में उपलब्ध जैन धर्म की शिक्षा लगभग पंद्रह सौ वर्ष पूर्व गुजरात में वल्लभी नामक स्थान पर लिखी गई थी। मानचित्र सात पृष्ठ संख्या एक सौ पाँच में देखें। यहाँ पे जैन धर्म के बारे में है। जैन शब्द जिन शब्द से निकला है, जिसका अर्थ विजेता होता है। महावीर के लिए जिन शब्द का प्रयोग क्यों हुआ, आपको बताना है। संघ, महावीर तथा बुद्ध दोनों का ही मानना था कि घर का त्याग करने के करने पर ही सच्चे ज्ञान की प्राप्ति हो सकती है। ऐसे लोगों के लिए उन्होंने संघ नामक संगठन बनाया, जहां घर का त्याग करने वाले एक वाले लोग एक साथ रह सके। संघ में रहने वाले बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए गए नियम विनय पिटक नामक ग्रंथ में मिलते हैं। विनय पिटक से हमें पता चलता है कि संघ में पुरुषों और स्त्रियों के रहने के लिए अलग अलग व्यवस्था की थी। सभी व्यक्ति संघ में प्रवेश ले सकते थे। हालांकि संघ में प्रवेश के लिए बच्चों को अपने माता पिता से, दासों को अपने स्वामी से या राजा के यहाँ काम करने वाले लोगों को राजा से तथा कर्जदारों को अपने देनदारों से अनुमति लेनी होती थी। एक स्त्री को इसके लिए अपने पति की अनुमति लेनी होती थी। संघ में प्रवेश लेने वाले स्त्री पुरुष बहुत सादा जीवन जीते थे। वे अपना अधिकांश समय ध्यान करने में बिताते थे और दिन के एक निश्चित समय में वे शहरों तथा गांवों में जाकर शिक्षा मांगते थे। यही कारण है कि उन्हें भिक्षु भिक्षु और भिक्षुणी साधु भिखारी के लिए प्राकृतिक शब्द कहा गया। वे आम लोगों की शिक्षा देते थे और साथ ही एक दूसरे की सहायता भी करते थे। किसी तरह की आपसी लड़ाई का निपटारा करने के लिए वे प्रायः बैठ बैठकें भी किया करते थे। संघ में प्रवेश लेने वाले ब्राह्मण, क्षत्रिय, व्यापारी, मजदूर, नाई, गण गण गणिकाएं तथा दास शामिल थे।
इनमें से कई लोगों ने बुद्ध की शिक्षाओं के विषय में लिखा तथा कुछ लोगों ने संघ से अप, संघ में अपने जीवन के विषय में सुंदर कविताओं की रचना की। पहाड़ी को काट कर बनाई गई एक गुफा, यह काले वर्तमान महाराष्ट्र में स्थित एक गुफा है और भिक्ष भिक्षुक या भिक्षुनी इन शरण स्थल पर रहकर ध्यान किया करते थे। पिछले अध्याय में वर्णित संघ और एक अध्याय में वर्णित संघ के बीच दो विभिन्नताएँ बताओ, क्या उसमें से कोई समानता दिखाई दिखती है? विहार। जैन तथा बौद्ध भिक्षु पूरे साल एक स्थान से दूसरे स्थान घूमते हुए उपदेश दिया करते थे। केवल वर्षा ऋतु में जब यात्रा करते करना कठिन हो जाता था तो वे एक स्थान से एक स्थान पर निवास करते थे। ऐसे समय वे अपने अनुयायियों द्वारा अनु उद्यानों में बनाए गए, बनवाए गए अस्थायी निवासों में अथवा पहाड़ी क्षेत्रों के प्राकृतिक गुफाओं में रहते थे। जैसे जैसे समय बीतता गया, भिक्षुणी या भिक्षुणियों ने स्वयं तथा उनके समर्थकों ने अधिक अस्थायी शरण शरण स्थलों की आवश्यकताओं का अनुभव किया। तब कई शरण स्थल बनाए गए, जिन्हें विहार कहा गया। आरंभ विहार लकड़ी के बनाए गए तथा बाद में इसके निर्माण में ईंटों का प्रयोग होने लगा। पश्चिम भारत में विशेषकर कुछ विहार पहाड़ियों को खोद कर बनाए गए। बौद्ध ग्रंथ, एक बौद्ध ग्रंथ से ज्ञात होता है, जिस तरह महासागरों में मिलने से, मिलने पर नदियों का अलग अलग पहचान समाप्त हो जाती है, ठीक उसी तरह बुद्ध के अनुयायी जब भी भिक्षुओं की श्रेणी में प्रवेश करते हैं तो वे अपना वर्ण, श्रेणी और परिवार सब त्याग देते हैं। प्रायः किसी धन व्यापारी और राजा अथवा भू स्वामी द्वारा दान में दी गई भूमि पर विहार का निर्माण होता था। स्थानीय व्यक्ति भिक्षुणी या भिक्षुणियों के लिए भोजन, वस्त्र और दवाइयाँ लेकर आते थे, जिनके बदले यह भिक्षुणी या भिक्षुणी लोग लोगों को शिक्षा देते थे। आगे आने वाले सब शताब्दियों में बौद्ध धर्म उप उपमहाद्वीप के विभिन्न हिस्सों के साथ साथ बाहरी क्षेत्रों पर भी फैल गया। अध्याय नौ में तुम इसके बारे में और अधिक पढ़ोगे। आश्रम व्यवस्था। जैन तथा बौद्ध धर्म जिस समय लोकप्रिय हो रहे थे, लगभग उसी समय ब्राह्मणों ने आश्रम व्यवस्था का विकास किया, जहाँ आश्रम शब्द का तात्विक लोगों तात्पर्य लोगों द्वारा रहने और ध्यान करने के लिए प्रायः प्रयोग में आने के वाले स्थान से नहीं है, बल्कि इसका तात्पर्य जीवन के एक चरण से है। ब्रह्मचर्य, गृहस्थ या वानप्रस्थ तथा संन्यास नामक चार आश्रमों की व्यवस्था की गई। ब्रह्मचर्य के अंतर्गत ब्राह्मण, क्षत्रिय तथा वैश्य से यह अपेक्षा की जाती थी कि इस चरण के दौरान वे सादा जीवन बिताना, बिताकर वेदों का ध्यान करेंगे।
गृहस्थ आश्रम के अंतर्गत उन्हें विवाह कर एक गृहस्थ के रूप में रहना होता था। वानप्रस्थ के अंतर्गत उन्हें जंगल में रहकर साधना करनी थी। अतः उन्हें सब कुछ त्याग कर संन्यासी बन जाना था। आश्रम व्यवस्था ने लोगों को अपने जीवन को कुछ हिस्सा ध्यान में लगाने पर बल दिया। प्राय स्त्रियों को वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी और उन्हें अपने पतियों द्वारा पालन किए जाने वाले आश्रमों का ही अनुसरण करना होता था। संघ के लिए, संघ के जीवन के आश्रमों की यह व्यवस्था किस तरह भिन्न थी? यह किन वर्णों का उल्लेख हुआ है? क्या सभी चार वर्णों का यह आश्रम व्यवस्था अपनाने की अनुमति थी? अन्यंत देखेंगे, एटलस में ईरान ढूंढो और जर जरथुस्त्र एक ईरानी पैगंबर थे। उन्होंने शिक्षा शिक्षाओं का संकलन जेंद अवेस्ता नामक ग्रंथ में मिलता है। जेंद अवेस्ता की भाषा तथा इसमें वर्णित रीति रिवाज वेदों की भाषा तथा रीति रिवाजों से काफ़ी मिलते जुलते हैं। जरथुस्त्र की मूल शिक्षा का सूत्र है सदविचार या सदवचन तथा सदकार्य। हे ईश्वर, बल, सत्य प्रधानता और सदविचार प्रदान कीजिए, जिनके ज़रिए हम शांति बना सके। एक हज़ार से अधिक वर्षों तक जरथुस्त्रवाद ईरान का एक प्रमुख धर्म रहा। बाद में कुछ जर जरथुस्त्रवादी ईरान से जाकर गुजरात और महाराष्ट्र के तटीय नगरों में बस गए। वे लोगों की, लोगों ही आज के पारसियों के पूर्वज हैं। कल्पना करो तुम लगभग ढाई हज़ार वर्ष पहले, ढाई सौ साल पहले एक उपदेशक को सुनने जा, जाना चाहती हो। वहाँ जाने की अनुमति देने के लिए तुम अपने माता पिता और कैसे सहमति कराओगी, करोगी या इसका वर्णन करें। उपयोगी शब्द में है तज्जा यानी तृष्णा, प्राकृतिक आत्मा, ब्राह्मण, उपनिषद, जैन, अहिंसा, भिक्षु भिक्षु, संघ, विहार और आश्रम। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिया है जो कि आपको करना है। महत्वपूर्ण तिथि देखेंगे तो उपनिषद के विचारक जैन महावीर तथा बुद्ध लगभग ढाई सौ साल पहले, जैन ग्रंथों का लेखन लगभग पंद्रह सौ साल पहले हुआ था। बाकी यहाँ पे आपको वीडियो रोककर सारा क्वेश्चन आपको करना है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट कीजिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.